आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में देखिए क्या बोला है, the value of x satisfying x mod of x square minus one upon x square plus x plus one less than one. ठीक है, तो देखिए इसको क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे। सबसे पहले क्वेश्चन लिख लेते हैं। देखिए एक्स स्क्वायर माइनस वन, इसका x square minus one divided by x square plus x plus one, इस पूरे चीज़ का mod equals to sorry is less than one, ये बोला है। ठीक है, ये चीज़ आ गया। अब तो देखिए हमें पता है कि देखिए जो नीचे वाला फंक्शन है यहाँ पे डिनोमिनेटर में, इसको हम अगर ध्यान से देखें तो देखिए इसकी अगर हम d की वैल्यू निकालें, ठीक है, इस QUADRATIC EQUATION के लिए, तो देखिए d क्या होगा, b square minus four a c. तो देखिए क्या है, b, b क्या है इसका one, so one minus four into one, तो ये क्या आ गया माइनस थ्री। तो देखिए डी स्क्वायर ये जो है डी इसका नेगेटिव है, तो हम बोल सकते हैं कि x square plus x plus one is always positive. ठीक है, ये हमेशा पॉजिटिव रहेगा फंक्शन। तो देखिए हम क्या करेंगे, इसको देखिए मॉडुलस से हम इसको इस साइड जाके मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए इसका हमारी एक इनइक्वालिटी क्या चेंज हो जाएगी, अब अब हो जाएगी x square minus one is less than mod of, mod भी डालने की ज़रूरत नहीं है। देखिए इसकी वैल्यू आ जाएगी इसकी less than x square plus x plus one. हमने ऐसे क्यों किया, क्योंकि देखिए ये चीज़ क्या है हमेशा पॉजिटिव है, तो इसको हम उस साइड मल्टीप्लाई कर सकते हैं विदाउट इनइक्वालिटी को चेंज किए हुए। ठीक है, तो देखिए बेसिकली अब क्या होगा, हमें ये देखना होगा कि एक्स स्क्वायर माइनस वन इस इसके मॉड का ग्राफ जो है x square plus x plus one के ग्राफ के कब कब नीचे आ रहा है। ठीक है, तो देखिए ये चीज़ करेंगे। सबसे पहले हम दोनों के ग्राफ ड्रॉ कर लेंगे। तो देखिए दोनों के ग्राफ ड्रॉ करने से कर लेने से देखिए क्या हो जाएगा। यहाँ देखिए अगर मैं इसका फर्स्ट वाली चीज़ का ग्राफ बनाऊँ तो देखिए क्या है, एक्स स्क्वायर माइनस वन इसका मॉड। ठीक है, तो देखिए ये क्या है बेसिकली एक्स प्लस वन और एक्स माइनस वन का मॉड। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले हम y is equals to x plus one into x minus one इसका ग्राफ ड्रॉ करें अगर, तो देखिए हमें पता है कि इसके दो रूट्स होंगे जो कि प्लस वन और माइनस वन होंगे। तो देखिए इस तरह का कुछ ग्राफ आएगा। और इस पर हमने अगर मॉड ले लिया तो देखिए ये जो नेगेटिव वाला पार्ट है ये ऊपर की तरफ ऐसे शिफ्ट हो जाएगा, तो ये ऐसा ग्राफ आ जाएगा। ठीक है, तो ये रहा इस चीज़ का ग्राफ। ठीक है, तो देखिए इस चीज़ का ग्राफ मैं इधर अगर ड्रॉ करूँ तो देखिए इस तरह से कुछ आएगा, इस तरह की पैराबोला आएगी जो कि माइनस वन और प्लस वन के बीच में ऐसे रिफ्लेक्ट हुई होगी। ठीक है, तो ये इसका ग्राफ हो गया। अब सेकेंड ग्राफ जो है वो क्या है, x square plus x plus one, ठीक है। तो देखिए अगर मैं ये देखिए मैं इसको y बोलूँ तो y डैश अगर हम निकालें तो देखिए क्या आ जाएगा, टू एक्स प्लस वन, इसको ज़ीरो कर दें तो देखिए x is equals to minus one by two, इस पर ये जो है फंक्शन हमें पता है कि मिनिमम होगा। तो देखिए यहाँ पे अगर मैं y is equals y is equals to one by minus one by two डाल दूँ तो minus one by two square plus minus one by two plus one ये चीज़ आ जाएगी। तो देखिए यहाँ पे y की वैल्यू क्या हो जाएगी, इसकी वैल्यू आ जाएगी one by four minus one by two plus one, तो ये आ जाएगा one by four plus one by two, तो ये थ्री बाई फोर आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए ये ग्राफ इस तरह से एक पैराबोला बनेगा जो कि हमेशा पॉजिटिव होगा, पर इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होगी, माइनस वन बाई टू पे होगी और ये वैल्यू हो जाएगी थ्री बाई फोर, ठीक है। अब देखिए दोनों ग्राफ कंबाइन करके अगर मैं ड्रॉ करूं तो देखिए ये समझ लीजिए ये वाई एक्सिस हो गई और ये मैंने एक्स एक्सिस ड्रॉ कर दी। तो देखिए फर्स्ट वाला ग्राफ जो था वो देखिए minus one and plus one के बीच में इस तरह से था और इस तरह उसकी वैल्यू आती, ठीक है। अब इसी ग्राफ में अगर हम देखें, ठीक है, मैं इधर अगर x की वैल्यू ज़ीरो डाल देता हूँ तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, देखिए mod of minus one which is one, तो ये पॉइंट क्या हो गया, ये पॉइंट हो गया वन, ठीक है, ज़ीरो कॉमा वन और ये one comma zero, sorry minus one comma zero और ये वन कॉमा ज़ीरो। अब दूसरा वाला ग्राफ में अगर प्लॉट करूँ तो देखिए मैंने क्या बोला था, इसकी value minus one by two पे मिनिमम होगी जो कि थ्री बाई फोर होगी। तो देखिए माइनस वन बाई टू यहाँ कहीं लाई करता है और थ्री बाई फोर यहाँ कहीं लाई करता है, ठीक है। तो देखिए ये इस तरह से आ जाएगा ग्राफ, और इसकी अगर हम value at x is equals to zero देखें, ठीक है, तो y at x is equals to zero देखें तो y की वैल्यू भी क्या आ जाएगी वन, क्योंकि zero plus zero plus one आ जाएगा। तो देखिए इस पॉइंट से पास करेगा ये, देखिए इस तरह से आ जाएगा ये, और यहाँ देखेंगे तो वन बाई टू पे इसकी वैल्यू थ्री बाई फोर थी। अब देखिए यहाँ पे हम इस इस फंक्शन की वैल्यू भी वन बाई टू पे देखें तो देखिए क्या आ जाएगा, यहाँ पे देखिए one by two the whole square minus one आ जाएगा जो कि थ्री बाई फोर ही आएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ जो है ये इस तरह का कुछ ग्राफ बन जाएगा, ये आ जाएगा, ये देखिए ये वैल्यू हो जाएगी, अगर ये वन बाई टू है सो ये वैल्यू थ्री बाई फोर आ जाएगी, और हमारा देखिए ग्राफ इस तरह से कुछ बनेगा जो कि ऐसे पास हो रहा होगा, ठीक है। अब देखिए हम देखेंगे इसको, इस वाले ग्राफ को, तो देखिए ये ग्राफ वापस जाके इसको और एक जगह पे इंटरसेक्ट करेगा। क्यों? क्योंकि देखिए अगर हम इस तरह से कर दें इसको, x square minus one is equals to x square plus x plus one, इसके सॉल्यूशंस अगर हम देखें तो देखिए इसकी सॉल्यूशंस क्या हो रहे हैं। देखिए ये, ये अगर हम करें सॉल्व तो देखिए ये एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट हो गया। अब ये वन जो है इस साइड जाएगा तो देखिए एक्स की, एक्स की वैल्यू क्या आ गई, माइनस टू आ गई। तो देखिए minus two x is equals to minus two पे भी एक जगह ये इंटरसेक्ट करेगा, ठीक है। तो देखिए ये हमने देख लिया। अगर अच्छे से देखिए इसको और थोड़ा अच्छे से ग्राफ ड्रॉ करूँ मैं इस ब्लू वाले पार्ट का, तो देखिए ये एग्जैक्टली इस तरह से आएगा। इसको थोड़ा और अच्छे से ड्रॉ कर देते हैं ताकि हमें और समझ में आ जाए अच्छे से। तो देखिए ये समझ लीजिए मैं वाई एक्सिस बोल रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए समझ लीजिए अगर इस तरह से ये मेरा ग्राफ है तो देखिए ये वन बाई टू है मेरा, ठीक है। तो देखिए हमारा जो ये पैराबोलिक ग्राफ है ये इस तरह से यहाँ से पास होके इस तरह से जाएगा, ठीक है। तो ये इतने पार्ट्स में ऐसे जाएगा। और देखिए हमें, मैंने क्या बोला था, हमें सॉल्व करने के लिए बस देखना होगा कि ये देखिए, ये देखना होगा कि बस ये जो x square minus one mod वाला जो कर्व है, जो कि हमने रेड कलर से ड्रॉ किया है, ठीक है, एक्स स्क्वायर माइनस वन वाला कर्व जो रेड कलर से ड्रॉ किया है, ये कब कब हमारे ब्लू वाले कर्व के नीचे आएगा, ठीक है। तो जहाँ जहाँ देखिए मैं ग्रीन से हाईलाइट कर रहा हूँ वो वाले पॉइंट्स पे देखिए रेड वाला कर्व ब्लू वाले कर्व के नीचे, ठीक है। तो देखिए यहाँ से लेके हाफ तक, फिर ज़ीरो से लेके आगे बियॉन्ड इन्फिनिटी तक, ठीक है। तो देखिए हम क्या बोल सकते हैं कि हमारा सॉल्यूशन क्या है, एक्स बिलोंग्स टू, ये देखिए ये पॉइंट क्या है, माइनस टू से लेके वन बाई टू और यहाँ से यूनियन ज़ीरो कॉमा इन्फिनिटी तक हमेशा रेड ग्राफ जो है नीचे होगा। तो देखिए अगर हम आंसर देखना चाहें तो देखिए हमारा ऑप्शंस में ऑप्शन थ्री ये सही आंसर हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।